दोस्तों आप जब भी कोई वाटर रिजिस्टेंस या डस्ट रिजिस्टेंस फून बाय करती हैं तो उसके साथ आपको एक IP रेटिंग देखने को मिलती है तो यह सब क्या है इनका मतलब क्या है और IP रेटिंग के बारे में आपका क्या जानना जुरूरी है तो आज आप यूडियो देखते रहें क्यूंकि आज इस वीडियो में आपको आई पी रेटिंग के बारे में ही बताने वाला हूं और साथ ही साथ आई पी रेटिंग को लेकर कुछ कंफूजन है उनके बारे में आपसे बात करने माला हूं अस्राम लेकुम दोस्तों मेरा नाम है काशिफ और आप देखने टेक इनफो एडियू चले शुरू करते हैं अब दूस्तों कोई भी डिवाइस हो चाहे वो मुबाइल फून हो चाहे वो टीवी हो चाहे वो स्पीकर हो या चाहे कोई भी गैजट हो तो अगर वो किसी तरीके से इस तरीकेस तरीकेस्ट चाहे वो डिवाइस मेरा फेक्ट्र स्पैसिफाइब करते हैं उस रेटिंग को यह जो गैजट है फिर चाहे मुबाइल हो टीवी हो स्पीकर हो लैप्टॉप हो या कुछ भी हो यह किस हर तक सॉलिड आइटम और लिकवर आइटम के अगेस्ट आप दोस्तों सबसे पहले हम बात करती है कि IP क्या है तो IP का मतलब है ingress protection मतलब कि इस device में liquid या solid के against कितनी protection है फिर इस IP से आगे जो number आपको नज़र आती है वो दो number होती है मतलब IP 56 का मतलब है कि 5 और 6 ये जो दो number है ये अलग अलग चीज़ें बताती है पहला number solid के against protection बताता है और दूसरा number liquid के against protection बताता है अब solid का मतलब कि अगर हम mobile phone की बात करें तो वो बारीक डस्ट जो phone के अंदर जाकर phone को खराब ना कर दे अगर बड़े किसी part की बात करें तो ऐसा ना हो कि किसी machine पर काम करते हुए किसी शक्स का हाथ अंदर चला जाए तो मतलब ये कि उसकी protection नहीं है इसलिए इसको अलग-अलग category में divide किया गया है और जो मैं पहले number की बात कर रहा था solid वाली तो उसे हम start करते हैं zero से अब zero का मतलब कि उस device की कोई protection है ही नहीं फिर एक का मतलब कि 5 cm से बड़ा कोई भी object उसके अंदर नहीं जा सकता फिर दो का मतलब कि 1.2 cm से बड़ा object उसके अंदर मतलब कोई भी gadget हो या device हो उसमें नहीं जा सकता इसी तरह इसकी limit बढ़ते बढ़ते आ जाती है 6 तक यहां पर 5 और 6 number जो हैं इन में 5 का मतलब यह है कि वो काफी हद तक dust को उस device के अंदर जाने से रोकेगा लेकिन अगर किसी तरह dust अंदर चली भी जाती है तो उस device को कोई नुकसान नहीं होगा उसकी functionality वैसे ही काम करती र नहीं सकती तो पहले number के बारे में आपको समझ आ गही होगी mobile में इस number की बात करें तो अमूमन जो नए feature phone हमें मिलते हैं उन में आपको 5 या 6 number देखने को मिलता है फिर बात करते हैं दूसरे number की तो वो liquid के गेंस production के बारे में हमें बताता है इसके लिए भी हम start करते है zero से ब पानी को angle पर गिरा के चेक किया जाता है कि protection है या नहीं पानी को pressure से डाल कर चेक किया जाता है कि protection है या नहीं तो ये सारी checking एक दो तीन चार पांच छे में आ जाती है लेकिन जो 7 number है और 8 number है वो ये बताता है कि आप कितनी गहराई तक उस device को डुगो सकते हैं मतलब कि 10 मीटर गहरे पानी में 15 मिनट या 30 मिनट तक है तो वो protected रहेगा फिर नबर आता है आठ तो इसमें IP 8 का मतलब ये कहा जाता है कि 3 मीटर गहरे पानी में भी gadget protect है अब आगे manufacturers की मर्जी होती है कि वो क्या क्या protection आपको provide करते हैं अब मिसाल के तोर पर कोई ऐसी device है जिसकी rating है IP 67 अब इस rating में 6 का मतलब ये हुआ कि ये जो device है वो पूरे तरीके से dust resistance है या dust proof है और 7 का मतलब ये हुआ कि वो 1 मीटर गहरे पानी में 15 से 30 मिनट तक सही काम करता रहेगा ऐसे ही दोस्तों आप जब सुनते हैं IP 68 तो फोरण आपके दिमाग में आएगा कि 6 का मतलब dust resistant और 8 का मतलब waterization तो अमीद है कि आप ये बात समझ गए होंगे लेकिन IP rating को लेकर काफी सारे confusion भी है मसलब के मेरे पास जो phone है वो 1.5 मीटर गहराई तक बिलकुल फसलास काम कर सकता है 30 मिनट तक उसे कोई problem नहीं होगा लेकिन अगर मैं उसे 2 मीटर गहराई में लेकर जाओं तो क 5-10 मिनट तक सही काम करता रहेगा या अगर मैं उसे सिरफ 10 सेंटी मीटर गहराई तक ही रखता हूं एक शर्या 5 मीटर गहराई में नहीं लेकर जाता तो फिर क्या वो 30 मिनट से ज्यारा देर चलता रहेगा या मैंने एक दफा फोन को पानी में डाला 1.5 मीटर गहराई तक और 29 मिनट तक वहाँ पर ही रहने दिया उसको रखा जैसे ही 29 मिनट पूरे हुए मैंने फोन बाहर निकाल लिया और एक मिनट बात फिर उसे डबो दिया तो क्या वो अगले 29 मिनट तक चलता रहेगा तो ऐसे बहुत से कन्फूजन मिद्स गलत फहिमिया है जो बिलकुल भी क्लारिफाइड नहीं है कहीं पर भी यह साबित नहीं है तो यहीं बातें कई बार आपके लिए डॉट बन जाती है और कोई भी डिवाइस को कमफर्टेबली यूज़ करने से आपको रोगती है कि डेड़ मीटर से ज्यारा नीचे चला गया तो क्या होगा डेड़ मीटर से पिऄ पर रखा तो क्या होगा डस इस के अंदर चली गई तो क्या होगा तो दोस्तो यही कुछ डॉट्स हैं लेकिन जितना बोला गया है यह जितना लिए उसका मतलब तो यह है कि जो बताया गया है बस उतना ही करते रहे तो इसमें कोई दिकत नहीं आएगी और नहीं आप आपका कोई डिवाइस खराब होगा तो दोस्तों उमीर करता हूँ कि IP रेटिंग के बारे में आप अच्छे से जान गई होंगे कि यह क्या है IP 56, IP 58, 67, 68 इन सब का क्या मतलब है और हमारा इन सब के बारे में क्या जानना जुरूरी है वीडियो देखने के लिए आपका बहुत और अगर आपका कोई भी स्वाब हो या राय हो तो वीडियो के नीचे कुमेंट ज़्रूर कीजेगा और अगर अभी तक आपने टेखिण करने के साहल साथ वीडियो को लाइक भी कर दिजूए, क्योंकि मैं रगौना यहाँ पर इसी तरह की टेख वीडियो लेकर आता रह झाल झाल झाल